दोस्तों welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम एक और बड़े मुकाबले को कवर करने जा रहे हैं Gujrat Titans vs Lucknow Super Giants के बीच में। फोर्थ नंबर मैच होने वाला है। देखिए, सबसे मेन इशू यहाँ पर आएगा dream11 पे आप लोग टीम्स बनाएंगे तो आपको क्रेडिट का काफ़ी ज़्यादा इशू आएगा, चाहे आप विकेट कीपर सेक्शन देख लीजिए, Lokesh Rahul, Quinton de Kock, Matthew Wade. फिर बैटिंग सेक्शन देख लीजिए, इवन लुइस, मनीष पांडे, शुभमन गिल। फिर आप ऑलराउंडर सेक्शन देख लीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आने वाले हैं यहाँ पर टीम्स क्रिएट करने में। तो हम लोग कैसे स्मॉल लीग का बहुत ही स्टेट्स को यूज़ करते हुए और लॉजिकल एनालिसिस को यूज़ करते हुए कैसे टीम्स क्रिएट करेंगे और विन करेंगे स्मॉल लीग में, वो इस वीडियो में मैं कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों टीम तो हम लोग सभी क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन जब बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टन से सिलेक्शन की तो वो हम सही से चूज़ नहीं कर पाते हैं। तो आप लोगों के लिए मैंने स्पेशली एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है कैप्टन वाइस कैप्टनसी कैसे सेलेक्ट करते हैं मेगा कॉन्टेस्ट के अंदर। तो ये वीडियो आप लोग जरूर देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाकर, आई बटन पे मैं आपको लिंक दे दूंगा। बहुत ही अच्छी वीडियो है, एक बार जरूर देखेंगे तो आपको ग्रैंड लीग्स में ईजिली हो जाएगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी सिलेक्शन करना। अब भाई बात कर लेते हैं Hardik Pandya वर्सेस Lokesh rahul, क्या कुछ रहने वाला है। वानखेड़े स्टेडियम पर यह मैच होगा, साढ़े सात बजे ये मैच होने वाला है। लास्ट मैच उतना अच्छा नहीं गया था, दोनों ही टीम्स आप देखेंगे तो उतना अच्छा टोटल नहीं कर पाई थी। जैसे सीएसके ने खेला पहला मैच, अर्ली विकेट्स डाउन हुए, टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से कॉलेप्स हुआ और क्या हुआ, स्कोर नहीं कर पाई। लेकिन आप एक बात नोटिस यहाँ पर कर रहे होंगे वानखेड़े में कि विकेट्स कम जाते हैं, क्योंकि ये एक बैटिंग विकेट है और पेसर्स को हेल्प मिलती है। जैसा कि आप यहाँ पर सीधा सीधा देख पा रहे हैं, तीन विकेट पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में और तीन सेकंड में, और सेकंड इनिंग में विकेट्स एक एक, दोनों को बराबर स्पिन को एक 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 विकेट मिला। तो स्पिनर्स के लिए उतनी हेल्प इस विकेट पे नहीं है, क्योंकि शाम पड़ जाता है और ड्यू का इम्पैक्ट ज़्यादा हो जाता है यहाँ पर, तो स्पिनर्स को उतना एडवांटेज नहीं मिलने वाला है। तो पेसर्स फ्रेंडली आपको अपनी टीम बनानी पड़ेगी, वे उन सारे से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा पेसर्स अपनी टीम में इंक्लूड आपको करने हैं। वेन्यू हिस्टोरिकली अगर देखते हैं तो यही हुआ है कि चेज करते हुए मैचेस विन हुए हैं। एवरेज टोटल तो वैसे 167 का यहाँ पर है, लेकिन कल के मैच में बड़ा प्लेयर्स खेलेंगे दोनों ही टीम्स में, तो हम एक्सपेक्ट करेंगे कि 180 190 तो यहाँ पर इजीली बने। जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी वो इतना स्कोर तो ट्राई करेगी, क्योंकि उससे बिलो स्कोर होगा तो यहाँ पर इजीली चेज हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही टीम्स के पास में बड़े प्लेयर्स हैं। हेड टू हेड्स तो हुए नहीं है, फ्रेश टीम है दोनों। सबसे पहले बात करते हैं अलजारी जोसेफ है, जो कि इंग्लैंड के लिए खेल रहे हैं, तो वो अभी मिस करेंगे, मैच अभी नहीं खेलने वाले। एंड्रू टाई अब देखते हैं, वो मार्क वुड के रिप्लेसमेंट पर आए हैं, टीम से ज्वाइन हुए हैं, लेकिन क्वारंटाइन पीरियड अपना कंप्लीट करेंगे, उसी के बाद में वो अभी खेलेंगे। बाकी अगर उन, उनका कोई स्टेटस अभी तक देखने को नहीं मिला है कि वो स्क्वाड से ज्वाइन हुए या नहीं हुए हैं। डेविड मिलर आ चुके हैं और अपना क्वारंटाइन पीरियड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही जाएगा कल के मैच में, तो आपको सारे साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स खेलने खेलते हुए आपको दिख जाएंगे, क्योंकि 72 ओवर्स का है देखो टोटली कंप्लीट करना। और जैसे कि कल ये आ चुके थे कल ये दोपहर 12 से 2 बजे के बीच में आ चुके थे, तो ऑलमोस्ट इनका कंप्लीट हो ही जाएगा 72 ओवर्स। तो ये यहाँ पर कंफर्म खेलने वाले हैं कि कल के मैच में आपको दिखेंगे प्ले करते हुए। Holder Kyle Mayers national duties के लिए गए हुए हैं तो ये भी नहीं खेलेंगे। मार्कस स्टोइनिस जो कि अभी वाइट बॉल स्क्वाड के लिए जुड़े हुए हैं तो मार्कस स्टोइनिस अनअवेलेबल रहेंगे। वहीं क्विंटन डीकॉक आ चुके हैं Mumbai, तो वो भी खेलने को तैयार है। बात करते हैं गुजरात की तरफ से, आपको Gill and Matthew Wade open करते हुए दिखेंगे। फर्स्ट डाउन अभिनव मनोहर, क्योंकि हो सकता है रिद्धिमान शाह खेले तो फिर एज अ बैटर खेलेंगे, क्योंकि विकेट कीपिंग यहाँ पर मोस्टली आपको मैथ्यू वेड करते हुए दिख जाएंगे। तो क्या हो सकता है टीम, अगर टीम किसी प्लेयर को मौका देती है जो डोमेस्टिक सर्किट के प्लेयर है अभिनव मनोहर, अगर इनको मौका देती है तो ये भी खेल सकते हैं। रिसेंटली डोमेस्टिक सर्किट में अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, वो स्टेट सेक्शन में हम लोग देखेंगे। अगर ये खेलेंगे तो फिर रिद्धिमान शाह को फर्स्ट मैच में मौका नहीं मिलेगा। विजय शंकर, डेविड मिलर, Hardik Pandya का सबसे अहम रोल होने वाला है, क्योंकि इनका अभी तक क्लियर नहीं है कि ये बैटिंग से केवल बैटिंग करेंगे या बॉलिंग करेंगे। अगर बॉलिंग करेंगे तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज हो जाएगा, क्योंकि आप कैप्टनसी का, वाइस कैप्टनसी के कंटेंडर अच्छे ही है यहाँ से बन जाएंगे। फिर यहाँ से राहुल तेवटिया है, जयंत यादव और वरुण आरोन। अगर फिर यहाँ से नहीं खेलते हैं ना, यानी टीम एज अ बैटर खेलते हैं Hardik Pandya, तो फिर यहाँ से वरुण आरोन आपको खेलते हुए दिखेंगे जयंत यादव के प्लेस पे। राशिद खान है, लोकी फर्ग्यूसन और मोहम्मद शमी, ये एक्सपेक्टेड Playing11 रहेगा गुजरात टाइटंस का। बाकी ये सभी प्लेयर्स बेंच पर रहने वाले हैं जो कि नहीं खेलेंगे। लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ से बात करते हैं तो के एल राहुल, क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे, Evin Lewis, Manish Pandey, Deepak Hooda, Krunal Pandya, Krishnappa Gowtham, Ravi Bishnoi, Chameera, Avesh Khan और अंकित राजपूत। क्योंकि अभी तक टाई का क्लियर नहीं है कि वो पहुंचे या नहीं, और अभी कुछ उनके पर्सनल फैमिली रीजंस की वजह से भी हो सकता है वो रुक जाए। बाकी अभी तक क्लियर नहीं है, तो मोस्ट प्रोबेबली यही होगा कि अंकित राजपूत आपको खेलते हुए दिख जाए यहाँ पर Playing11 में। स्टेट्स की तरफ देखते हैं तो Hardik Pandya के बताने की ज़रूरत नहीं है, जिनका बताने की ज़रूरत है उन्हीं के बात हम बात करेंगे। Hardik Pandya मस्ट have selection में रहेंगे, पता ही है आपको। फिर यहाँ से लॉकी फर्ग्यूसन न्यूजीलैंड के सबसे तेज गेंदबाज प्लस डेथ में गेंदबाजी करेंगे तो मस्ट have pick में रहेंगे। उसके बाद में यहाँ से अभिनव मनोहर डोमेस्टिक सर्किट में अच्छा करके आ रहे हैं, टी ट्वेंटी में आप देखेंगे एस एम ए ट्रॉफी में भी अच्छा प्ले किया इन्होंने, तो ये एक पंटर पिक हो सकते हैं अगर फर्स्ट राउंड बीटिंग करते हैं साहा के प्लेस पे। उसके बाद में डेविड मिलर मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने के लिए आएंगे। रिसेंटली फॉर्म अच्छा है इनका, ओडीआई में इन्होंने अच्छा किया है, 79 का स्कोर करके आ रहे हैं अफ्रीका के लिए, तो ये एक पंटर पिक हो सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए नहीं। Mohammed Shami no doubt death में गेंदबाजी करेंगे तो मस्ट have selection में रहेंगे। बाकी यहाँ से ये प्लेयर्स नहीं खेलने वाले और करामाती खान फिर ये तो मस्ट have selection में रहेंगे, और चाहे फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो इनको विकेट्स मिल जाते हैं, तो एक विकेट तो इनका कंफर्म रहता ही है, तो मस्ट have pick में हमारे हमें इन्हें रखना है।
उसके बाद में यहाँ से साहा अगर खेलते हैं तो आप लोग रख सकते हैं, उतने बड़े प्लेयर नहीं है, आप लोग ट्राई कर सकते हैं एक आध जीएल में अगर खेलते हैं तो। बाकी यहाँ से मुझे नहीं लगता कोई प्लेयर खेलने वाला है। विजय शंकर मस्ट है पिक रहेंगे, शुभमन गिल मस्ट है पिक रहेंगे। उसके बाद में तेवटिया सेकंड इनिंग में बेस्ट हो सकते हैं और फर्स्ट जैसे कि बैटिंग करेंगे, फर्स्ट बैटिंग करेंगे और सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेंगे तो ये आपके लिए बेटर पिक हो सकते हैं, क्योंकि थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी करेंगे। और अगर टॉप ऑर्डर ने अच्छा स्कोर किया तो टीम क्या करेगी, इनको प्रमोट भी कर सकती है, ये लेट हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। और अगर हो सकता है ओपनिंग पेयर या जो टॉप ऑर्डर के प्लेयर वो ज़्यादा ओवर तक टिक गए पंद्रह सोलह ओवर तक, तो इन्हें जल्दी प्रमोट किया जाएगा और ये स्कोर कर सकते हैं। तो ये कंडीशन अगर आप लोग सोच के टीम बना रहे हैं ग्रैंड लीग का, तो राहुल तेवतिया आपकी टीम के सिलेक्शन में होने चाहिए। बाकी यहाँ से मैथ्यू वेड क्रेडिट आपका सेव करेंगे। अगर आप विकेट कीपर में से किसी एक पर रिस्क ले रहे हैं, जैसे के एल राहुल या क्विंटन डिकॉक में से किसी एक पर रिस्क ले रहे हैं, तो आप लोगों के लिए ईजी हो जाएगा फिर यहाँ से वेड को पिक करना और आप लोग ग्रैंड लीग के अंदर अच्छा रैंक लगा सकते हैं। क्योंकि आप सभी को पता है अभी रिसेंटली फर्स्ट क्लास क्रिकेट में एक ही मैच के अंदर 50 लगाए और 61 भी किया, उससे पहले लिस्टेड क्रिकेट में 86 करके आ रहे हैं, 43, तो करंटली इनफॉर्म बैट्समैन है, रायक रख सकते हैं अपनी टीम में। बाकी जयंत यादव, जस दयाल ये ग्रैंड लीग के पिक रहेंगे। के एल राहुल मस्ट है pick, Avesh Khan must है पिक में रहेंगे। उसके बाद में ये बडोनी है, इनका स्टेट्स आप लोग देख सकते हैं, टी ट्वेंटी के एवरेज बैट्समैन है। चमीरा रख सकते हैं, डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं टीम के लिए। क्विंटन डिकॉक मस्ट है पिक में रहेंगे। उसके बाद में कृष्णप्पा गौतम सेकंड इनिंग में बेटर रहेंगे, ग्रैंड लीग में छोड़ सकते हैं। होल्डर दीपक हुड्डा, इन दोनों में से दीपक हुड्डा के चांसेस है कि वो खेलेंगे तो रख सकते हैं ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग के उतना बेटर पिक नहीं रहेंगे। कब इनको सेलेक्ट करना है, जब फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर रहे हो ग्रैंड लीग के अंदर, बाकी आप लोग इजीली छोड़ सकते हैं। इविन लेविस रखिएगा, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे और ओपनिंग आपको फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे। मस्ट है पिक में बन जाते हैं क्योंकि क्रेडिट नाइन का ही है और आपके लिए हार्ड हिटिंग बैट्समैन आ रहा है नाइन क्रेडिट में, तो हमें पिक करना ही रहेगा। उसके बाद में यहाँ से कोई इतना बेटर चॉइस नहीं है। मनीष पांडे, अगर आप लोग इविन लेविस को ड्रॉप कर रहे हैं तो मनीष पांडे को आप अपनी टीम में सेलेक्ट कीजिएगा। ये आपका कॉम्बिनेशन रहेगा बैकअप टीम के अंदर। जब बैकअप टीम यानी आप लोग सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर को सेलेक्ट करने के बाद में किसी एक प्लेयर को छोड़ रहे हैं जो कि क्रेडिट इश्यू कर रहा है, तब आप लोग क्या करेंगे, मनीष पांडे को अपनी टीम में सेलेक्ट करेंगे उसके प्लेस पे जिसको आप लोग छोड़ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से कोई इतना बेटर ऑप्शन नहीं, क्रुणाल पांड्या ग्रैंड लीग के pick, Ravi Bishnoi proper leg break spinner हैं तो मैं अपनी टीम में रखूंगा। गुगलीज काफ़ी डालते हैं तो ये विकेट्स निकालने के चांसेस रहेंगे, तो इनको मैं अपनी टीम में कंसिडर करूंगा, चाहे वो फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो। बाकी कोई इतना बेटर ऑप्शन आपके लिए नहीं है। प्लेयर बैटल्स भी आप लोग देख सकते हैं, के एल राहुल वर्सेस यहाँ पर राशिद खान तीन बार आउट कर चुके हैं और स्ट्राइक रेट हंड्रेड से भी बिलो है, तो ये अगर आप लोग बैटल फॉलो कर रहे हैं तो के एल राहुल को फिर आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन ये वानखेड़े का वेन्यू है, सपोर्ट करता है पेसर्स को, तो कब जब यहाँ पर चेज़ कर रही हो ना टीम लखनऊ सुपर जायंट्स, तब आप लोग ट्राई कर सकते हैं राशिद खान को और ड्रॉप कर सकते हैं अपने के एल राहुल को। ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है, लेकिन कम चांसेस रहेंगे कि फ्लॉप हो यहाँ पर। लेकिन प्लेयर बैटल्स जो कि अब तक हुए हैं उसमें यही दिखा है कि करामाती खान भारी पड़े हैं। उसके बाद में यहाँ से Quinton de Kock versus Shami, एवरेज है ट्वेंटी वन मैचेस में थर्टी ट्वेंटी वन बॉल्स में थर्टी सेवन किया है, लेकिन टू टाइम्स आउट भी किया है। बाकी यहाँ से कोई इतना बेटर ऑप्शन नहीं है। Shubman Gill versus Avesh Khan two times out कर चुके हैं, लेकिन स्कोर वो कर चुके हैं। तो ये प्लेयर बैटल्स है फोर प्लेयर्स की, जो कि इंपॉर्टेंट आपके लिए रह सकती है। कैसे ड्रॉप करना है, कैसे पिक करना है, यहाँ पर आपको क्लियर दिख गया है। अब चलते हैं हमारी टीम्स की तरफ। टीम से पहले अगर आप लोगों ने fan2play पे नहीं प्ले किया तो आप लोग प्ले कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी फैंटेसी प्लेटफॉर्म है, लोवेस्ट क्रेडिट के साथ में आपको यहाँ पर खेलने को मिल जाता है, प्लस एंट्री फी भी काफ़ी लो है। तो यहाँ पर खेलिए, रजिस्टर कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और सबसे मेन बात, हर एक मैच में आपको फ्री कॉन्टेस्ट देखने को मिल रहा है, तो फ्री में भी खेल सकते हैं आप लोग, विदाउट एक भी रुपया ऐड करके भी आप लोग यहाँ पर खेल सकते हैं। यानी एक रुपया ऐड भी नहीं करेंगे तो भी खेल लेंगे, प्लस एक एक रुपये वाली एंट्री फीस वाली भी लीग्स हैं, तो खेलिए। क्लासिक फैंटेसी के साथ साथ चैलेंज फैंटेसी पे आप टू थ्री फोर प्लेयर्स का अपना खुद का चैलेंज भी बनाकर जो है यहाँ पर फैंटेसी प्ले कर सकते हैं। और मैं दो प्लेयर का फैंटेसी यहाँ पर प्ले करने वाला हूँ, लेकिन वो मेरे हिडन पिक रहने वाले हैं, तो जो लोग Telegram पर जुड़े रहेंगे उनको मैं दूंगा और वो लोग विन करेंगे यहाँ पर वन साइडेड चैलेंज फैंटेसी के अंदर। हम बीट करेंगे बड़े बड़े प्लेयर्स को, बड़े बड़े फैंटेसी यूट्यूबर्स को। तो प्लीज़ आप लोग Telegram से ज़रूर जुड़िएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। रेफरल कोड आप मेरा free play invite code use कर लीजिएगा, वो मैं आपको Telegram पे लिंक दे दूंगा। अब बात करते हैं टीम फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। देखिए टॉप फोर तो हमें ड्रॉप करना ही नहीं है यहाँ से लखनऊ की तरफ से, क्योंकि कोई भी अनएक्सपेक्टेड इनिंग यहाँ पर खेल सकते हैं। अब यहाँ से बचते क्या हैं फिर शुभमन गिल। अब यहाँ से शुभमन गिल, उसके बाद में अगर थोड़ा सा नीचे आप लोग जा रहे हैं तो डेविड मिलर तक जा सकते हैं। बाकी कोई भी इतना बेटर ऑप्शन आपके लिए नहीं रहेगा। फिर अभिनव मनोहर ही एक पिक बचेंगे, तो आपके लिए सिलेक्शन में ये दो तीन पिक बचेंगे। तो ग्रैंड लीग में आपके लिए सबसे बेस्ट ये मैच क्यों है, क्योंकि आपके पास में ज़्यादा चॉइसेस नहीं है। ज़्यादा चॉइसेस नहीं है तो सेम सिलेक्शन रहेगा, सेम सिलेक्शन रहेगा तो फिर आपका रोटेशन किन में रहेगा, ऑलराउंडर और बॉलर्स के अंदर, क्योंकि फिर आपकी डिपेंडेंसी हो जाएगी कि ग्रैंड लीग आएगी कहाँ पर आएगी, ऑलराउंडर और बॉलर्स के अंदर, और एक आएगा फिर विकेट कीपर सेक्शन के अंदर। ठीक है, यहाँ पर सिलेक्शन ये दो तीन एरिया आपको ज़्यादातर ध्यान में रखने हैं। बैटिंग सेक्शन में उतना आपका इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है, तो आप लोग बैटिंग सेक्शन से सेफ हैं। अब आपको रोटेशन करने देंगे ग्रैंड लीग में इन तीन सेक्शन के अंदर। तो ये मेरा टीम बन रहा है फिलहाल के लिए स्मॉल लीग का, जिसका मैंने प्रीव्यू आपको दिखा दिया है। ये स्मॉल लीग का टीम है जिसमें कैप्टन राहुल है, vice captaincy Hardik Pandya. Consider अब देखेंगे कैसे वाइस कैप्टनसी इनको रखना है। अगर थोड़ा सा भी लगता है कि हाँ बॉलिंग करेंगे तो फिर हम इनको अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी देंगे, अदरवाइज हम एज अ बैट्समैन के साथ में जाएंगे या फिर ऑलराउंडर विजय शंकर के साथ में भी जा सकते हैं, या फिर ओपनिंग पेयर में से अगर किसी को captain vice captaincy grand league में दे रहे हैं तो आप लोग captain vice captaincy Quinton de Kock K L Rahul के साथ में कर सकते हैं। सेफ साइड के लिए स्मॉल लीग में जो आपके लिए सबसे सेफ ऑप्शन बचेंगे वो तीन चार ही ऑप्शन है जिनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टनसी करना चाहिए स्मॉल लीग में। तो यही चार ऑप्शन है, इन्हीं के साथ में आपको जाना है। अब एक ग्रैंड लीग का टीम मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ कैसे, जिसमें विजय शंकर को मैंने वाइस कैप्टनसी कर दिया अपनी टीम में, बाकी टीम पूरा का पूरा सेम यहाँ पर देखने को मिला है। अब जो लोग थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद कर रहे हैं ना, वो क्या कर सकते हैं, जैसे कि Hardik Pandya अगर एज अ बैट्समैन खेलते हैं तो फिर क्या करना है, यहाँ से थोड़ा सा रिस्क लेके मैथ्यू वेड जो कि खेल रहे हैं और पाकिस्तान के अगेंस्ट में कैसा खेला आपको पता ही है, पूरा वर्ल्ड कप ले गए थे, तो आपको इनको अपनी टीम में रख लेना है और हिटिंग कर सकते हैं। देखो लेफ्टी बैट्समैन है और हिटिंग कर सकते हैं, इसलिए फिर ग्रैंड लीग कब लोग खेलेंगे तो इनको वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं ग्रैंड लीग के अंदर। तो ये कॉम्बिनेशन है। अब जो लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं उनके लिए Telegram पे काफ़ी कुछ है, मैं रेगुलर टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो टे, Telegram चैनल से आप लोग जुड़ जाएगा। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.